आज काफी दिन बाद बिना laptop के review शूट कर रहा हूं मैं। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं ऐसी हवा में नॉलेज दे दूंगा, बिल्कुल स्पेक्स वेक्स पढ़ दूंगा, ऐसा नहीं है। मैंने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल दी टफ a15 की ryzen 9 वाला जो वेरिएंट है 3060 वाला, क्या ही डिमांड है भाई इस laptop की इस टाइम पे, मतलब खरीदने वालों की भी, और review तो तुम्हें डेफिनेटली देखना। तो मैंने किया था अरेंज, बट ये कुछ लिमिटेड टाइम के लिए आया था मेरे पास। फिर मैंने टेस्टिंग वेस्टिंग कर दी, तुम्हारे सारे सवालों के जवाब उठा लिए इंस्टाग्राम वाले, और ये laptop चला गया। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ मिलेगा, इस टेबल पर रखा हुआ laptop नहीं मिलेगा। हाँ, फीलिंग बनाने के लिए मैंने इसका 2020 वेरिएंट रख लिया यहाँ पे, <laughs> तो उससे टफ वाली भावना। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं स्पेसिफिकेशन से। इसके अंदर हमारे को मिलता है Ryzen 9 5900HX, 8 core 16 threads वाला प्रोसेसर, RTX 3060 हमारे को मिलता है 95 वॉट वाला, जो हमारा छह जीबी का ग्राफिक कार्ड है, और 16 जीबी रैम आती है डुअल चैनल में, 3200 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली, और मैक्सिमम हम 32 जीबी तक अपग्रेड कर सकते हैं। 512 जीबी की जेन 3 एसएसडी आती है इसके अंदर, और रीड एंड राइट स्पीड आप स्क्रीन पे देख सकते हो। वाईफाई 6 एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.2 आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो जैसे कि ये laptop 1 lakh रुपए का लिस्टेड है अमेजॉन फ्लिपकार्ट दोनों पे। अब आप 1 lakh रुपए में थोड़ी अच्छी खासी स्पेसिफिकेशन ले रहे हो तो कहीं ना कहीं सैक्रिफाइसेस होंगे, जैसे DDR4 RAM हो गई, वाईफाई 6 हो गया और जेन 3 SSD होगी। तो ये सब आपको इसी प्राइस पॉइंट पे आपको करंट जनरेशन में ट्वेल्थ जनरेशन Ryzen 6000 सीरीज के साथ आपको बेटर मिल जाएंगे, बट वो ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। वो सारी चीजें कंक्लूजन वाले पार्ट में आपके आंसर कर दूंगा, उसकी टेंशन मत लेना। एंड यस, मेन चीज जिन्होंने laptop अरेंज करने हमारी हेल्प की, laptop स्टोर देहरादून, जो भी देहरादून उत्तराखंड से वीडियो देख रहे हैं उनके लिए पार्ट है। अगर आपको laptop बाय करना है, कोई भी gaming laptop, basic laptop, economic, convertible, touch, thin and light, जो भी सारी वैरायटी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और यहाँ पे सारे पेमेंट मोड्स अवेलेबल है, कैश, क्रेडिट, डेबिट, EMI और जो भी तरीके से आप laptop खरीद सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं दे दूंगा। कुछ भी पूछना हो, कोई भी laptop बाय करना हो, कॉन्टैक्ट जरूर करना। एंड अब सीधा बात करते हैं परफॉर्मेंस की। अब आपको बाकी सारी चीजें कहां गई, क्योंकि इसी laptop का ryzen 7 वाला वेरिएंट मैंने बहुत पहले review कर रखा है चैनल पे। उसके अंदर डिस्प्ले, पोर्ट्स, बैटरी बैकअप, ये वो सारी चीजें कवर कर रखी है। इसमें रिपीट करूंगा तो डेफिनेटली वीडियो लंबी हो जाएगी, तो वो वाली वीडियो देख लेना। अभी परफॉर्मेंस की बात कर लें, बेंचमार्क स्कोर्स आपके सामने है, सिनेबेंच R23 के स्कोर्स आप देख सकते हो वीडियो पॉज करके। देन गीकबेंच 5 का टेस्ट हमने किया था, उसके स्कोर्स कुछ ऐसे हैं। एंड 3D mark times 5 में एक अच्छा खासा स्कोर हमारे को मिला था सीपीयू का एंड इवन ग्राफिक्स का भी। एंड टोटल स्कोर हमारा 7412 निकल गया। एंड पीसी मार्क 10 में भी अच्छा खासा 6649 स्कोर आया, तो डे टू डे टास्क में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो देखो बेंचमार्क स्कोर्स तो मेनली कंपैरिजन के लिए तुम्हारे काम आ जाएंगे, दूसरे laptop से कंपेयर वगैरह करना हो। रियल लाइफ यूसेज का आपको बताता हूँ, इसके अंदर आपको स्ट्रीमिंग करनी हो आप डेफिनेटली स्ट्रीमिंग आप कर सकते हो। आपको ग्राफिक्स डिजाइनिंग या थ्री डी रेंडरिंग मॉडलिंग वगैरह के लिए चाहिए तो भी आप आराम से ले सकते हो, क्योंकि सिक्सटीन जीबी रैम मिलती है एंड सिक्स जीबी वी रैम वाला ग्राफिक्स कार्ड है एंड इवन प्रोसेसर भी 8 कोर वाला है। तो प्रोडक्टिविटी के मामले में जो भी टास्क करना हो, म्यूजिक प्रोडक्शन हो, कोडिंग वोडिंग हो, सारे काम इजीली आपके करवा देगा। 1 lakh के प्राइस पॉइंट में प्रोडक्टिविटी के मामले में बहुत सही मशीनरी है, मतलब जो ये चीजें ऑफर कर रहा है। और अगर आपको वीडियो एडिटिंग के लिए लेना है तो फोर के वीडियो एडिटिंग आप इसके ऊपर कर सकते हो, बट कलर ग्रेडिंग वाले टास्क नहीं कर पाओगे क्योंकि डिस्प्ले इतनी अच्छी नहीं है। वही 45% परसेंट वाली डिस्प्ले है मतलब इसका पूरा review आप देखोगे ना दूसरी वीडियो में, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा। तो डिस्प्ले बेसिक है, एक्सटर्नल डिस्प्ले आपको लेनी पड़ेगी। और कुछ ऐसे laptop है जो इस प्राइस पॉइंट पर अच्छी डिस्प्ले दे देते हैं बट स्पेसिफिकेशन अच्छी नहीं देते। मेरा पर्सनली मानना है कि आप मशीनरी थोड़ी हाई एंड ले लो और डिस्प्ले आप अलग से काम चला लो, क्योंकि एक बार कॉन्फ़िगरेशन थोड़ी सी लो आ जाती है तो वो अपग्रेड नहीं होती ना laptop में। और डे टू डे टास्क वगैरह करना तो भी कोई दिक्कत नहीं है। एंड मेनली बात आती है gaming की, वही पांच सात गेम टेस्ट किया हमने। आप गेम टेस्ट पे नजर मारो, फिर सारे सवालों के जवाब देता हूँ कंक्लूजन में। वैलोरेंट हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं हाई सेटिंग्स पे, सेटिंग्स आप अपने सामने देख सकते हो वीडियो पॉज करके। एंड यहाँ पे हाई सेटिंग्स में हमारे को 200 250 अप्रॉक्स एफपीएस मिल रहा है और सीपीयू टेम्परेचर आप देख सकते हो 90 के अप्रॉक्स यहाँ पे पहुंच गए, जबकि रूम टेम्परेचर भी इतना ज्यादा नहीं है, 26 डिग्रीज के आसपास है। तो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखना, आप कौन सी सिटी में रहते हो, आपके घर में एसी है या नहीं है। बट यहाँ पे डायरेक्टली मैं कहूंगा कोई भी थ्रॉटलिंग का इशू नहीं है, क्लॉक स्पीड वगैरह में कोई गिरावट नहीं है। एंड यहाँ पे जो gaming की परफॉर्मेंस निकल के आ रही है वो ओवरऑल बढ़िया निकल के आ रही है। उसके बाद हमारा प्यारा G T A five settings आप अपने सामने देख सकते हो, वही सेटिंग्स है जो वेरी हाई हाई का मिक्सचर जो उठा लेता है बाय डिफॉल्ट 3060 के हिसाब से। एंड यहाँ पे एज एक्सपेक्टेड 100 प्लस एफपीएस मिल लेते हैं 130 140 के हिसाब से। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो टेम्परेचर 95 अबव जा चुके हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा रूम टेम्परेचर भी बढ़ गया था, तो उसके हिसाब से थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ गया, बट टेम्परेचर बढ़ने के बावजूद भी क्लॉक स्पीड नहीं गिर रही हमारे यहाँ पे, इसका मतलब थ्रॉटलिंग का कोई दिक्कत नहीं है। एंड जो हमारा जीपीयू टेम्परेचर भी है वो हमारा 80 प्लस जा रहा है, जिसको हम ज्यादा मानते हैं। थर्मल्स के मामले में टफ का आपको पता ही है क्या सीन है, बट यहाँ पे सीधी सी बात है परफॉर्मेंस में कोई ड्रॉप नहीं मिल रहा, परफॉर्मेंस बढ़िया ही निकाल के दे रहा है। देन यहाँ पे फोर्जा होराइजन 5 इसको हम टेस्ट कर रहे हैं अल्ट्रा प्रीसेट के ऊपर। अल्ट्रा प्रीसेट में हमारे को वही एज एक्सपेक्टेड 70 टू 80 एफपीएस मिल रहा है, मतलब 70 80 के बीच में आ रहे हैं। और यहाँ पे हमारा टेम्परेचर कम है क्योंकि ये थोड़ा सा जीपीयू बेस्ड गेम है। और ज्यादा एफपीएस मिलने का एक और बड़ा रीजन ये भी है सिक्सटीन जीबी रैम, आप देख सकते हो रैम कंजम्पशन यहाँ पे टेन जीबी अप्रॉक्स हो रही है, तो उसके हिसाब से जो gaming की परफॉर्मेंस निकल के आ रही है ओवरऑल बढ़िया है। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं दूर की चीख six, I mean Far Cry six ultra preset पे टेस्ट कर रहे हैं और फिडिलिटी एफएक्स को मैंने ऑन कर दिया था नीचे। और यहाँ पे भी हमारे को बढ़िया परफॉर्मेंस 70 टू 80 एफपीएस। और फार क्राई 6 के अंदर हमारे टेम्परेचर गिर गए थे क्योंकि तब तक रूम टेम्परेचर हमारा थोड़ा सही हो गया था, अलग अलग टाइम पे टेस्टिंग करी थी ना थोड़ी। और बाकी जीपीयू वॉटेज भी हमारी प्रॉपर 90 95 वॉट तक यूज हो रही है, ऐसा नहीं है कि मतलब ऐसा नहीं है कि डायनेमिक बूस्ट नहीं यूज हो रहा। ओवरऑल जो gaming के हिसाब से laptop है वो काफी सही है। देन हमारा वॉरजोन फील्ड ऑफ व्यू रखा है हंड्रेड पे और सेटिंग्स है हमारी हाई मीडियम का जो मिक्सचर यूज होता है, और डीएलएसएस हमने यहाँ पे रखा है बैलेंस्ड पे। और वॉरजोन में भी यहाँ पे बढ़िया एफपीएस मिल गया था हमारे को hundred plus high very high और मीडियम का जो हमारा मिक्सचर है उस पर यूजुअली यहाँ पे हंड्रेड के आसपास एफपीएस मिलता है, बट इसमें हंड्रेड प्लस मिल रहा है। और सीपीयू में थोड़ी सी गर्मी छाई हुई है क्योंकि वॉरजोन हमारा सीपीयू को बढ़िया तरीके से लपेट देता है। एंड स्टिल 95 जाने के बाद भी थ्रॉटलिंग का कोई इशू नहीं है ऐसा। गॉड ऑफ वॉर टेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो मैंने डीएलएसएस है बैलेंस पे रखा है और जो ग्राफिक्स प्रीसेट हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं अल्ट्रा। और यहाँ पे अल्ट्रा पे डीएलएसएस ऑन करके 70 अबव एफपीएस, तो भाई परफॉर्मेंस देख रहे हो laptop की क्या सही निकल के आ रही है ओवरऑल। और यहाँ पे रैम का भी बहुत तगड़ा सीन है, सिक्सटीन जीबी रैम होने की वजह से जो कंजम्पशन है रैम का वो ज्यादा है, उस वजह से हमारे को एफपीएस भी तगड़े मिल रहा है। और जो जीपीयू की वॉटेज है वो भी आप देख सकते हो 90 92 तक जा रहा है, यानी कि जीपीयू हमारा सही तरीके से यूज हो रहा है। उसके बाद रेड डेड रिडेम्पशन 2 हमारा अल्ट्रा प्रीसेट पे टेस्ट कर रहे हैं, अल्ट्रा मतलब फेवर क्वालिटी का टॉप वाला बिल्कुल एंड तक, और डीएलएसएस रखा है बैलेंस्ड पे। एंड यहाँ पे भी हमारे को 60 टू 70 एफपीएस मिल रहा है, यानी कि जो गेम की परफॉर्मेंस है जो 3060 से जितनी हमें उम्मीद होती है, मतलब 3060 से मैक्स आउट जो परफॉर्मेंस मिलती है ना 95 वॉट वाले से, वो बिल्कुल सही तरीके से मिल रही है इसके अंदर। और बाकी स्टैट्स आपके सामने बार बार क्या समझाना पड़े, वही देख सकते हो, मतलब इतने समझदार हो ना तुम। देन नेक्स्ट हमारा मार्वल स्पाइडर ते मैन, और ये हम टेस्ट कर रहे हैं डीएलएसएस बैलेंस्ड पे, और जो ग्राफिक्स का प्रीसेट हमने रखा है वो रखा है वेरी हाई, बट यहाँ पे रे ट्रेसिंग रिफ्लेक्शन हमने ऑफ रखे थे। एंड सीरियसली पिछली वीडियो में मैंने बोला था कि शायद स्पाइडरमैन ऑप्टिमाइज नहीं है जो हमने लास्ट laptop टेस्ट किया था, बट लोगों ने बताया था कि सिक्सटीन जीबी रैम चाहिए इस गेम के लिए स्पेसिफिकली। तो भाई सिक्सटीन जीबी रैम तो भाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में रिकमेंडेड है अब तो। सिक्सटीन जीबी रैम के हिसाब से आप देख सकते हो वेरी हाई प्रीसेट पे यहाँ पे हंड्रेड प्लस एफपीएस हमारे को मिल रहे हैं, और जो ओवरऑल gaming की परफॉर्मेंस निकल के आ रही है वो आप देख ही सकते हो। उसमें मैं, मतलब मैं क्या बोलूं, नंबर नहीं दिख रही है तुम्हारे को। तो gaming परफॉर्मेंस आपने देख ली, थर्मल्स का आपने अंदाजा लगा लिया होगा। गर्म तो देखो होगा laptop, क्योंकि Ryzen 9 5900HX है इसके अंदर, और मैंने इसके जितने भी laptop review किए हैं, जैसे आरओजी भी किया था, आरओजी एडवांटेज एडिशन भी किया था, सबके अंदर टेम्परेचर्स 90 अबव तो जा रहे थे। तो मैं यहाँ पे सजेस्ट करूंगा कि आप कूलिंग पैड यूज करना। हमारे जितने टेस्ट हुए हैं वो बिना कूलिंग पैड के हुए हैं, तो कूलिंग पैड आप यूज करना आप हाई एंड टास्क में, या आप अंडर वोल्टिंग भी कर सकते हो। राइजन में कैसे अंडर वोल्टिंग करनी है इसकी एक वीडियो बना रखी है, आप वो देख सकते हो। उसमें क्या होता है, सीपीयू की आप वोल्टेज कम कर देते हो तो ज्यादा पावर ड्रॉ नहीं करेगा, तो डेफिनेटली गर्म भी नहीं होगा। अब आपके सवाल उठा लेते हैं जो आपने इंस्टाग्राम में भरपूर पूछे हैं, मतलब जो कॉमन कॉमन सवाल है। सबसे कॉमन सवाल रहा है Ryzen 7 5800H versus Ryzen 9 5900HX, मतलब दोनों में ज्यादा डिफरेंस है तो दोनों में कोई खास डिफरेंस नहीं है, सात आठ परसेंट का डिफरेंस है। एंड आप Ryzen 7 वाला भी laptop ले लो 5800H वाला, या Ryzen 9 ले लो 5000 सीरीज, रियल लाइफ यूसेज में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। अब बहुत लोगों का सवाल रहा Ryzen 7 वाला लीजन जो लास्ट जनरेशन में 3060 वाला वर्सेस दिस वन जो टफ की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं कहूंगा डेफिनेटली भाई लीजन बेटर है डिस्प्ले के मामले में, परफॉर्मेंस के मामले में, इवन पैसों के मामले में भी। वो महंगा है भाई, वो एक लाख तीस हजार में आपका वन टीबी एसएसडी वाला आता है, जिसके अंदर फुल एचडी डिस्प्ले ऑप्शन भी आता है, W Q HD display option भी आता है, और उसकी डिस्प्ले का कलर गैमेट अच्छा है, उसका थर्टी सिक्सटी भी वन थर्टी वॉट वाला है, तो डेफिनेटली इस वाले टफ से तो बेटर है वो। फिर एक विक्टस के बारे में पूछे थे, एक लाख बीस हजार में Ryzen 7 के साथ थर्टी सिक्सटी वाला विक्टस आता है, उसके अंदर आपको सेम नाइनटी फाइव वॉट वाला थर्टी सिक्सटी मिलेगा, बट डिस्प्ले बेटर मिलती है, उसकी डिस्प्ले अच्छी है और डब्ल्यू क्यू एच डी पैनल है, वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज है और hundred percent S R G B वाला पैनल है। एंड यहाँ पे मैं कहूंगा अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस देखोगे तो सेम ही मिलेगी आपको, बीस हजार रुपए में आपको बस एक डिस्प्ले बेटर मिल रही है उसके अंदर, उसके अलावा कुछ नहीं है। बाकी टफ की बिल्ड क्वालिटी बेटर है, विक्टस की बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी मतलब ऐसी ऐसी सी है। तो चॉइस आपके ऊपर है कि आपको बिल्ड अच्छी चाहिए, डिस्प्ले अच्छी चाहिए, का बजट कितना है, लाख रुपए में आपको सेम स्पेसिफिकेशन मिल रही है, वही एक लाख बीस हजार रुपए में डिस्प्ले बेटर मिल रही है, तो वो सोच के चलना आप। Then Predator I nine thirty sixty और दिस वन, मतलब वो प्रेडेटर जो हमारा एक लाख बीस हजार वाला है, डेफिनेटली वो महंगा है, उसके अंदर आपको वन जीरो फाइव वॉट वाला थर्टी सिक्सटी मिलेगा, उसकी डिस्प्ले बेटर है, बिल्ड क्वालिटी के मामले में डेफिनेटली टफ से बेटर है, मेटालिक बिल्ड में आता है, उस वजह से I nine eleven nine hundred H की जो टेम्परेचर है थोड़े से ज्यादा जाएंगे, ऐसा नहीं है इसके अंदर भी कोई इतना अच्छे नहीं जा रहे, तो वो चीज लगभग सेम सेम से आएगी। और हाँ, Ryzen 9 वाला जो प्रोसेसर है ये वाला और जो I nine eleven nine hundred H है, दोनों लगभग सेम है, सात आठ परसेंट का डिफरेंस आता है, मतलब रियल लाइफ यूसेज में आपको कोई डिफरेंस नहीं आएगा। तो यहाँ पे डेफिनेटली वो महंगा है, वो बेटर है, आप वही लोगे अगर आपका बजट एक बीस है तो इसके कंपैरिजन में। और काफी लोगों ने ना आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन से कंपैरिजन बोला कि उसके कंपैरिजन में Ryzen 9 कैसा है। भाई definitely I seven twelve generation से कंपेयर मत करो, आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन बहुत पावरफुल है as compare to Ryzen five thousand series, even Ryzen के सिक्स थाउजेंड सीरीज से भी बेटर है इंटेल की ट्वेल्व जनरेशन, तो उससे कंपेयर मत करो, Twelve generation इस ट्वेल्व जनरेशन। और करंट जनरेशन के laptop से कंपैरिजन मांग रहे थे, जैसे डेल जी फिफ्टीन का जो भी आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन वाला मैंने बता दिया, ऑब्वियसली बेटर होगा। Then ROG का Ryzen seven sixty eight hundred H thirty fifty वाला, वो भी 1 लाख का सेम प्राइस पे आता है, जो मैंने भी review किया था। तो वहां पे मैं सीधा कहूंगा देखो करंट जनरेशन में आपको प्रोसेसर बेटर मिल रहा है, Ryzen seven sixty eight hundred H better है as compare to previous generation, चाहे वो ryzen 9 क्यों ना हो। दूसरा, उसके अंदर आपको DDR5 RAM मिलेगी, तीसरा Gen 4 SSD मिलेगी, बट चौथा 3050 मिलेगा। कैजुअल गेमर हो और प्रोडक्टिविटी के मामले में भी आपको चार जीबी VRAM में काम चल जाएगा आपके सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट के थ्रू, तो आप वो वाला laptop कंसिडर करना। अगर आपको ज्यादा ग्राफिक्स VRAM चाहिए तो डेफिनेटली गो फॉर टफ, जो मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूं। एंड इवन अगर आपका सोल पर्पस gaming है तो डेफिनेटली गो फॉर 3060, उसके अंदर फिर प्रीवियस जनरेशन भी आज की डेट में भाई सही चल जाएंगे। और last ROG G fifteen advantage edition जो हमने अभी review किया था, उससे कंपेरिजन इसका डेफिनेटली भाई वो एक लाख बयालीस हजार का laptop है, उसके अंदर बारह जीबी VRAM वाला ग्राफिक्स कार्ड है, उसकी डिस्प्ले बेटर है, वो ओवरऑल ROG है, तो वो ओवरऑल भाई बेटर है। उसमें मैं क्या ही बोलूंगा, आप समझदार हो, देख लेना उसकी परफॉर्मेंस। और इसकी आपने देख ली। एंड यही थी वीडियो। सीधी सी बात कंक्लूजन दे दूं, 1 लाख रुपए में इस laptop में कोई दिक्कत नहीं है। सीपीयू 8 कोर का पावरफुल सीपीयू है, सिक्सटीन जीबी रैम है, 3060 है हमारा 95 वॉट वाला। gaming परफॉर्मेंस आपने देख ली, थोड़े से टेम्परेचर ज्यादा जाते हैं, उसके लिए under वोल्टिंग या फिर कूलिंग पैड सॉल्यूशन है ही आपके पास। 1 लाख रुपए में इससे अच्छी मशीनरी विद दिस स्पेसिफिकेशन नहीं मिलेगी आपको आज की डेट में। तो अगर बाय करना हो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से बाय कर सकते हो। और आपके क्या थॉट्स है इस laptop के बारे में, और बाकी आप क्या यूज कर रहे हो, या आपके कोई सवाल वगैरह है, या कमेंट सेक्शन में डाल देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।